हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती को लेकर जैसी कोई नई अपडेट निकल कर सामने आती है तो सबसे पहले आप सभी को Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती के परीक्षा कार्यक्रम के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए चुनाव के बाद नई शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन के बारे में, UP TGT PGT 2022 के एग्ज़ाम को लेकर, साथ ही साथ नए shiksha sewa चयन आयोग की मीटिंग में कुछ निर्णय के बारे में, एडिट जूनियर भर्ती की काउंसलिंग को लेकर डिटेल में बात करें एक एक करके। उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। तो दो-, दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी चुनाव चल रहे हैं, लोकसभा चुनाव की वजह से ज़्यादातर जो प्रोसेस हैं वो रुके हुए हैं। लेकिन जैसे जैसे लोकसभा चुनाव अपने समाप्ति की ओर नज़दीक जा रहे हैं, वैसे वैसे कहीं ना कहीं भर्तियों को लेकर जो रास्ते हैं वो खुलते नजर आ रहे हैं। अब अगर बात की जाए चुनाव के नतीजों के बारे में तो इस पर जितना बात करोगे उतना ज़्यादा विवाद होगा। कौन जीतेगा कौन नहीं ये तो जनता बताने वाली है, लेकिन इसके बाद और भी बहुत सारी समस्याएं शुरू होने वाली हैं, जैसे कि ईवीएम को लेकर, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें। लेकिन जैसे ही एक बार चुनाव खत्म होंगे वैसे ही शिक्षक भर्तियां जो है वो अपनी पटरी पर वापस लौटने लगेंगी। चाहे अगर बात की जाए UP TGT PGT की परीक्षा को करवाना हो, असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा को करवाना हो या किसी नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करना हो, ये निश्चित तौर पर चुनाव के नतीजे आ जाने के बाद ही होगा, क्योंकि उसके बाद जो चुनावी आचार संहिता है वो ख़त्म हो जाएगी 4 जून 2024 को। इसी को लेकर जानकारी आज अलग-अलग माध्यम से आप सभी के सामने है, जैसा कि आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए shiksha sewa चयन आयोग की पहली बैठक आज प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षण संस्थानों तक के तकनीकी और अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थानों में शिक्षक भर्ती के लिए गठित उत्तर प्रदेश shiksha sewa चयन आयोग की जो पहली बैठक है वो आपको बुधवार को देखने के लिए मिलेगी। बैठक में हिस्सा लेने के लिए आयोग के कार्यवाहक सचिव बनाए गए गिरजेश त्यागी मंगलवार को पहुंचे हैं। उन्होंने आयोग को कार्यालय में व्यवस्था का जायजा लिया और बैठक की तैयारी परखी। बुधवार सुबह कार्यवाहक अध्यक्ष एमपी अग्रवाल आएंगे और सदस्यों एवं अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। आयोग को क्रियाशील करने को लेकर विचार विमर्श करेंगे। इसके साथ लंबित भर्तियों सहित कुछ विषयों पर वार्ता देखने के लिए मिलेगी। बुधवार को आयोग में कार्यालय अध्यक्ष इसके अलावा अध्यक्षता में होने वाली पहली बैठक को देखते हुए अधिकारियों में केवल कार्यवाहक सचिव अभिनामित किए गए हैं। इनके अलावा 4 उप सचिव, एक वित्त नियंत्रक, एक परीक्षा नियंत्रक, एक विधि अधिकारी, एक वित्त एवं लेखा अधिकारी, एक कंप्यूटर एवं आईटी संबंध की तैनाती होना बाकी है।
जिसको लेकर आयोग में भर्तियों के कामकाज शुरू किए जाएंगे। अन्य अधिकारियों की नियुक्ति आवश्यक है, इसके बिना लंबित भर्ती असिस्टेंट प्रोफेसर टीजीटी पीजीटी की परीक्षा नहीं करवाई जा सकती। इसके अलावा साल 2011 में जीव विज्ञान के तिरासी पदों पर अटकी हुई भर्ती और साथ ही साथ प्रधानाचार्यों की 2013 में निकाली गई भर्ती भी लंबित हैं। इन तमाम भर्तियों को कहीं ना कहीं बैठक में आज की तारीख में जो होने वाली है उसमें विचार विमर्श देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ अगर बात की जाए पुरानी अटकी भर्तियों को लेकर भी चर्चा देखने के लिए मिलेगी। अधिकारी एवं कर्मचारियों के बैठने की व्यवस्था एवं कार्यालय में उपलब्ध सुविधाओं को लेकर भी आज की तारीख में चर्चा होगी। तो ये तो बात हो जाती है उन भर्तियों के बारे में जो लंबित हैं या जिनके विज्ञापन पहले से निकाले जा चुके हैं। साथ ही साथ अगर बात की जाए चुनाव के बाद शिक्षक भर्ती को लेकर आज तैयार होगा खाका। लोकसभा चुनाव के बाद शिक्षक भर्ती शीघ्र शुरू करने के उद्देश्य से बुधवार को नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की बैठक होगी। आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष और प्रमुख सचिव उच्च शिक्षा एमपी अग्रवाल के नेतृत्व में होने वाली बैठक में आयोग से जुड़े कार्यों को तेजी से लाने में मंथन होगा। बैठक में नए सभी जो अफसर हैं, इसके अलावा जो सदस्य हैं वो यहाँ पे बैठ मौजूद होंगे। आयोग के नवनियुक्त सचिव उच्च शिक्षा विशेष सचिव गिरजेश त्यागी ने मंगलवार को इस मुद्दे को लेकर जायजा लिया है। इसके अलावा और भी जो कहीं ना कहीं मामले हैं उनको लेकर जानकारी ली है। लिखा हुआ है कि बैठक के अंदर जो सबसे बड़ा मुद्दा होगा वो टीजीटी पीजीटी असिस्टेंट प्रोफेसर का होगा। साथ ही साथ अगर बात की जाए इसके साथ ही नए आयोग में नए पदों के सृजन को लेकर भी आज की तारीख में जो डिसीजन है वो लिया जाएगा। अब नए पदों के सृजन की बात की जा रही है तो इसका मतलब सीधा सा ये है कि इसके बाद में जो नई शिक्षक भर्तियां हैं उनका कहीं ना कहीं आपको जो आयोजन है वो देखने के लिए मिलेगा और इसके बाद में जो आगे के प्रोसेस है वो शुरू होने जा रहे हैं। सीधे तौर पे अगर बात की जाए UP TGT PGT परीक्षा को लेकर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की परीक्षा के बाद नई शिक्षक भर्तियों को लेकर भी आज की तारीख में कई बार जो विचार विमर्श है वो बैठक में देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन इन सभी भर्तियों को लेकर जो प्रोसेस आपको देखने के लिए मिलेंगे वो सीधे तौर पर चुनाव खत्म होने के बाद ही होंगे, क्योंकि चुनावी आचार संहिता लगी हुई है। चुनावी आचार संहिता के अंदर सिर्फ विचार विमर्श किए जा सकते हैं, रणनीति बनाई जा सकती है, लेकिन अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी करने को लेकर, उनका काम तो चुनावी आचार संहिता खत्म होने के बाद ही होगा। फिलहाल आज की बैठक में कौन-कौन से निर्णय होने जा रहे हैं नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के अंदर, इसकी जानकारी मैं आप सभी को देर शाम तक वीडियो के माध्यम से दे दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड की जाएगी आप सभी तक जो नोटिफिकेशन है वो पहुंच जाएगा। तो ये तो बात हो जाती है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की शिक्षक भर्ती परीक्षा कार्यक्रम के बारे में, बैठक को लेकर, इसके अलावा विज्ञापन के बारे में।
अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश की एक ऐसी ही शिक्षक भर्ती जिसका विज्ञापन 2022 के आसपास निकाला गया था। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती हो सकता है 21 में निकाला गया हो, मेरी याददाश्त थोड़ी सी पुरानी हो गई है। बात कर लेते हैं एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर। एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती जिसका विज्ञापन अठारह सौ चौरानवे पदों पर निकाला गया था। अब इस भर्ती को लेकर तो बात की जाए तो आप जानते हैं कि अभी तक इसका ना तो काउंसलिंग हुई है और ना ही इसके नियुक्ति पत्र मिलने के बारे में जानकारी दी गई है, लेकिन उम्मीद कर सकते हैं कि चुनाव के बाद शायद ये भर्ती शुरू होगी। लिखा हुआ है जूनियर एडेड के अठारह सौ चौरानवे पदों के लिए अटकी शिक्षक भर्ती चुनाव के बाद पूरी किए जाने की मांग फिर से शुरू हो गई है। इसके लिए जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती समिति पदाधिकारियों में लखनऊ में अधिकारियों की मुलाकात हुई और संशोधित परिणाम घोषित किए जाने के बावजूद डेढ़ साल बाद भी कहीं ना कहीं जो भर्ती है वो अटकी हुई है। अधिकारियों ने चुनाव के बाद भर्ती पूरी होने के लिए कहीं ना कहीं पूर्ण कराने का आश्वासन दिया था। अभ्यर्थियों ने कहा कि अगर आश्वासन पूरा नहीं होता है तो जो सफल 43,000 अभ्यर्थी हैं वो अनवरत धरना करेंगे। संघर्ष समिति के अभ्यर्थियों के माध्यम से कहना है कि राज्य शैक्षिक अनुसंधान यानी कि एस सी आर टी के अधिकारियों ने बताया था 6 सितंबर 2022 को परिणाम दिए जाने के बाद भी भर्ती पूरी नहीं हुई, तो ऐसे में अठारह सौ चौरानवे पदों के लिए 17 अक्टूबर 2021 को हुई परीक्षा में लगभग 43,610 अभ्यर्थी कहने की सफल हुए थे। इसमें सहायक अध्यापक के लिए लगभग बयालीस हज़ार हैं और प्रधान अध्यापक के लिए पंद्रह सौ चवालीस हैं और इसी के लिए यहाँ पर नियुक्ति के संबंध में अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा क्या जून में इसका वनवास खत्म होता है या नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ अगली वीडियो में। Thank you for watching this video.